Brought to you by Agilus Diagnostics.
Agilus Diagnostics.
आत्महत्या से ठीक पहले। ये कविता उन लोगों को समर्पित है जो मरना नहीं चाहते थे। कितनी नीरवता छाई होगी उस कमरे में, उस पंखे के आसपास, उस चेयर पर जहां अब हैं केवल पंजे के निशान, एक अकाल खालीपन और उम्मीदों के अंतिम साक्ष्य। अगर तुम ठीक ठीक उसकी आत्महत्या की वजह तलाश रहे तो तुम्हारे हाथ पूरा समाज लग सकता है।
क्या बात है।
हो सकता है एक ही अपराधी के सौ चेहरे हों या हर चेहरे पर एक ही अपराध बोध रहित बेशर्म चुप्पी। भीड़ की कोई शक्ल नहीं होती, यह बात तो तुम जानते ही होगे। और इसी कारण मॉब लिंचिंग के अपराधी अक्सर बेहद सक्रिय सामाजिक कार्यकर्ता होते, अति सामाजिक।
क्या बात है।
अपने समाज के कंधों पर लड़खड़ाते कदम पहुंच जाती है शमशान, मूक अचेत लाश। यह बात अलग है कि अर्थी उठाने का कोई नियम नहीं होता। यह बात अलग है कि अर्थी उठाने का कोई नियम नहीं होता। अपनी अपनी मुक्ति की दी हुई परिभाषाओं से अलग किसी और लोक में जहां न स्वर्ग का दूत होता, न ही नर्क का कोई यम, वहां बस काल कवलित स्वप्न होते। और क्या करे वह, कौन सा विकल्प रहा होगा शेष जो नहीं तलाश किया होगा उसने। मोबाइल पर बहुत सारे निकटतम कांटेक्ट हो चुके होंगे उस पल अभूतपूर्व अजनबी। गैलरी की स्क्रोल्ड की हुई सभी तस्वीरें और पूरी जिंदगी की एक शॉर्ट रील भी बहुत कमजोर और अप्रभावी रही होगी उस एक पल के बदले। उन ख्यालों को तकिए के नीचे सिर की तरह दबा देना चाहता होगा वह, पानी भरी बाल्टी में डुबो देना चाहता होगा आखिरी बुलबुले तक, हवा में लटकी हुई सांस टांग देना चाहता होगा या फिर नदी की धार में समय हो जाना चाहता होगा वह। और नहीं तो फिर पी ली होगी उसने जीवन की सारी तिक्तता जिसके सापेक्ष न कोई अमृत हुआ होगा उस सदेह के लिए। जीवन से उबरने की कोशिशों में पड़ा मन अपनी ही जाल में फंसी मकड़ी है, छटपटाते हुए एक एक खाना टूटता जाता है और एक पल कुछ भी नहीं होता हाथ में थामने के लिए। लड़खड़ाता हुआ आदमी नीचे गिर जाता है, आदमी मकड़ी नहीं हो पाता। वह भी जीने के लिए पैदा हुआ होता और मुझे पूरा विश्वास है कि हम सबसे ज़्यादा ज़रूरी रही होगी उसके लिए ज़िंदगी। और यह मानता हूं मैं कि कोई ना कोई एक टाल सकता था उस पल को, आत्महत्या के सच्चे प्रयत्नों के बीच मौत के आ जाने और चूक जाने के मध्य एक जीवन का अंतर होता है। आत्महत्या के सच्चे प्रयत्नों में मौत के आ जाने और चूक जाने के मध्य एक जीवन का अंतर होता है। मौत के ऐच्छिक भंवर में भी जीवन का हाथ काम में होता, यह समझता है डूबने वाला आत्महत्या से ठीक पहले तक।